खबर Bharatpur के बयाना से है, जहां कोविड-19 आपदा के दौरान प्रवासी परिवारों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराने के लिए आए गेहूं और चने के गबन का मामला सामने आया। इसके बाद नायब तहसीलदार ने क्रय विक्रय सहकारी समिति के प्रबंधक मनोज सोनी के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। आपको बता दें कि जिला कलेक्टर ने प्रवासी परिवारों को खाद्य वितरण के लिए क्रय विक्रय सहकारी समिति को करीब 3047 क्विंटल गेहूं और 186 क्विंटल चने के लिए आवंटित किया, लेकिन गबन की बात सामने आने के बाद ये कार्रवाई की गई।